क्लास 10th science और 12th physics में विद्युत अर्थात electricity और स्थिर विद्युत स्टैटिक electricity पढ़ते समय कुछ राशियाँ आती है या कुछ जिनमें हमको ये पता नहीं रहता कि ये अदिश राशियाँ हैं कि सदिश राशियाँ हैं। तो हम लोग क्या करेंगे कि एक ट्रिक जो है ऐसी अपनाएँगे कि उस ट्रिक के द्वारा हम पता कर पाएँगे कि वो राशि अदिश है या सदिश है। तो ये हमारी अदिश राशियों की ट्रिक होगी और सबसे मज़ेदार बात ये रहेगी कि इस ट्रिक के अंदर सारे फार्मूला रहेंगे। तो मतलब अगर हमें फार्मूला पता है तो हम ये बता पाएँगे कि ये राशियाँ क्या है, अदिश राशियाँ हैं, scalar quantity है। जैसे सपोज मान लीजिए हमारे पास में, जैसे हम जानते हैं कि आवेश प्रवाह की दर को धारा कहते हैं, है ना, करंट जिसको बोलते हैं, तो I is equal to Q upon T होता है, धारा बराबर आवेश बटे समय। तो ये आप आराम से याद कर लीजिए, I is equal to Q upon T, ये एक फार्मूला है धारा का, ठीक है। और आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि Q is equal to I T, है ना। तो धारा, आवेश और समय का संबंध है, तो I is equal to Q upon T या Q is equal to I T, और इसमें तीनों राशियाँ जो है वो आपकी क्या है, अदिश है, स्केलर है। तो याद करना बहुत आसान हो गया, ठीक है ना, कि आप धारा का जो फार्मूला याद करते हैं उसमें तीनों राशियाँ क्या है, अदिश राशियाँ हैं, स्केलर है। आप दूसरा फार्मूला देखिए, ओम्स लॉ, ओम का नियम, जिसमें होता है I is equal to V upon R, है ना, जहाँ जो धारा है वो विभवांतर और प्रतिरोध के अनु, अनुपात के बराबर होती है, पोटेंशियल डिफरेंस और रेजिस्टेंस के अनुपात के बराबर होती है। यहाँ धारा जो है, करंट जो है वो आवेश बटे समय था, मतलब चार्ज अपान टाइम था, क्यू अपान टी। तो आपने I is equal to Q upon T और Q is equal to I T, आपने कहा तीनों क्या है, अदिश है। और यहाँ जो है धारा या करंट को ओम्स लॉ में क्या कहते हैं आप, विभवांतर बटे प्रतिरोध, वी अपान आर. तो I is equal to V upon R है, और I is equal to V upon R है, या हम कह सकते हैं कि V is equal to I R. और ये भी तीनों कौन सी राशियाँ हैं, ये भी तीनों अदिश राशियाँ हैं। तो है ना मजेदार, I is equal to Q upon T, ये आपको वैसे ही तैयार करना ही है formula, I is equal to V upon R भी आपको करना ही है। तो बस आप उसमें याद रख लीजिएगा कि ये राशियाँ क्या है, अदिश राशियाँ हैं, ये भी तीनों अदिश, ये भी तीनों अदिश। चलिए अब तो इंटरेस्ट आपका क्रिएट हो गया होगा, मैं तीसरे सूत्र पे आता हूँ। धारिता C is equal to, है ना, कैपेसिटी जिसको कहते हैं, C is equal to आवेश Q, charge Q upon potential, है ना, या विभवांतर भी बोल सकते हैं, विभव विभवांतर के लिए आप एक एक ही वी को यूज करते हैं, तो C is equal to Q upon V. अब ये भी धारिता का फार्मूला है, C is equal to Q upon V, ठीक है ना। तो C is equal to Q upon V, या अगर आप Q को निकालना चाहें तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो Q is equal to हो जाएगा सी वी. और ये भी आपकी कौन सी राशियाँ हैं, ये भी तीनों अदिश राशियाँ हैं। तो इस तरह से देखिए तीन formula, I is equal to Q upon T, I is equal to V upon R, C is equal to Q upon V, है ना। और इसमें आपने कहा ये सारी राशियाँ कौन सी है, अदिश है, मतलब इन फार्मूलाज में जितनी भी राशियाँ आ रही वो सब क्या है, अदिश है। क्यू भी अदिश, सी भी अदिश, वी भी अदिश।
क्यू मतलब आवेश अदिश, सी मतलब धारिता अदिश और वी मतलब विभवांतर अदिश। यहाँ पे क्या किया था? Q is equal to I T, आपने कहा तीनों अदिश, मतलब आवेश अदिश, धारा अदिश, समय अदिश। V is equal to I R तीनों अदिश, मतलब विभवांतर अदिश, विभव या विभवांतर, धारा तो है ही अदिश, आप पहले कह चुके हैं, और आर जो नया आ रहा है इसमें एक प्रतिरोध के लिए, तो वो भी क्या है? अदिश है। फिर यहाँ C is equal to Q upon V में धारिता, आवेश और विभवांतर तीनों कौन सी राशि हो गई? अदिश राशि हो गई। चलिए चौथा फार्मूला, जो विभवांतर है V is equal to वो होता है W अपान क्यू, किया गया कार्य और आवेश की मात्रा के अनुपात के, तो V is equal to W upon Q. तो ये देखिए कार्य और आवेश, तो विभवांतर, कार्य और आवेश, ठीक है ना। तो V is equal to W upon Q में क्या हो गया है? तीनों राशियां अदिश है। तो विभवांतर के बारे में तो हम पहले कह ही चुके हैं, आवेश के बारे में भी कह चुके हैं, यहाँ कार्य के बारे में भी पता चल गया कि कार्य भी कौन सी राशि है? अदिश राशि है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जो शक्ति होती है, है ना, शक्ति का क्या होता है? P is equal to V I. ये परिपथ की जो तात्क्षणिक शक्ति होती है वो वोल्टेज के तात्क्षणिक मान और धारा के तात्क्षणिक मान के गुणनफल के बराबर होती है। तो P is equal to V I होता है। तो P is equal to V I शक्ति, तो यहां पर भी मैं आपसे कह रहा हूं कि P is equal to V I में तीनों क्या है? अदिश है, मतलब शक्ति भी कौन सी राशि हो गई? अदिश राशि हो गई। और चलिए आगे बढ़िए, ऊष्मा है ना, किसी भी आ, वस्तु में जो उत्पन्न ऊष्मा होती है धारा प्रवाह के कारण जो ऊष्मा उत्पन्न होती है वो H is equal to होता है आई स्क्वायर आर टी, है ना। तो ये ऊष्मा या ऊर्जा के लिए भी तो H is equal to I square R T, और आप कह रहे हैं कि ये सारी राशियां कौन सी है? सभी अदिश है, मतलब ऊष्मा भी कौन सी राशि है? अदिश राशि है। तो यहां से आपने क्या क्या निष्कर्ष निकाल लिया देख लीजिए। सबसे पहले आपने लिखा विद्युत धारा, विद्युत धारा आपकी हो गई अदिश, आवेश अदिश, समय है ही, फिर ये विद्युत धारा है, ये विभवांतर, ये प्रतिरोध, तो ये विभवांतर, विभव, प्रतिरोध सब आ गया। फिर ये धारिता आ गई, फिर कार्य आ गया, है ना, कार्य के बाद में शक्ति, शक्ति और ऊष्मा या ऊर्जा। इस तरह से आपने इन सारी राशियों के बारे में फार्मूला से बता दिया कि ये सारी राशियां, मतलब फार्मूला अगर आपने याद कर लिया तो आप इन फार्मूला के आधार पर कहिएगा कि ये सारी राशियां, अगर फार्मूला याद करके ऐसे याद कर लें कि ये सभी अदिश हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इससे फार्मूला भी याद हो जाएगा और आपको ये भी रहेगा कि I is equal to Q upon T सारे अदिश, I is equal to V upon R सारे अदिश, C is equal to Q upon V सारे अदिश, V is equal to W upon Q सारे अदिश, P is equal to V I सारे अदिश और H is equal to I square R T सारे अदिश। तो इस प्रकार से आप अदिश राशियों को ज़्यादा अच्छे तरीके से, ट्रिकी तरीके से आप इसको याद रख पाएंगे और इससे फार्मूला भी आपके याद हो जाएंगे। धन्यवाद।